हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज है सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप चाहो तो उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर सकते हो। तो चलो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। बहुत सारे लोगों का ये आखिरी वीडियो फेवरेट होता है क्योंकि इसमें हम लोग शेयर मार्केट की तो बात करेंगे ही करेंगे, प्लस उसके साथ साथ बिजनेस की बात करेंगे, फाइनेंस की यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है, सभी चीज़ों को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए एक बार वापस अमेरिकन बाजार के दर्शन तो कर ही लेंगे। फिलहाल तो हरे निशान में चल रहा है, बट येस पहले थोड़ा 80 पॉइंट की तेज़ी थी, अभी 60 पॉइंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। हम लोग इतना ही प्रे करेंगे कि हरे निशान में अगर क्लोजिंग दे देंगे तो हमारे बाजार के लिए भी जो एक मोमेंटम बना हुआ है उसके लिए एक पॉजिटिव बात ज़रूर रह सकती है। अच्छी बात यह है दोस्तों कि nasdaq बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, लगभग अभी 1% के आसपास जा रहा है। तो nasdaq का भी अगर बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा तो ये हमारे इंटायर आईटी इंडस्ट्री को ऊपर लेके जाने के लिए मदद कर सकता है। एंड आईटी इंडस्ट्री भी 20% के आसपास कॉन्ट्रीब्यूशन तो देता ही है हमारे इंडेक्स में बात करें तो। तो ये भी एक चीज़ आप लोग ज़रूर फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। एनीवेज नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे दोस्तों अगेन जीएसटी से रिलेटेड जो बातें हम लोग को देखने को मिली है, ठीक है। जीएसटी बहुत सारी चीज़ों के ऊपर बढ़ाया है, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर कम भी किया है, बट एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर बार बार हम लोग को चीज़ें देखने को मिल रही है। Yes, G for GST, G for gaming. So online gaming से रिलेटेड जो चीज़ें देखने को मिली है, तो अभी सी ए आई टी की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, सी ए आई टी मतलब क्या, तो ये देखिए नीचे उसका फुल फॉर्म भी आपके सामने लिखा हुआ है, confederation of all India traders. मतलब ये जो बॉडी है वो यहाँ पे क्या कर रही है, यस सरकार को रिक्वेस्ट कर रही है कि ये जो 28% का जो जीएसटी आपने ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर लगाया है, प्लीज़ इसको वापस एक बार रिकंसिडर कर दीजिए। एंड अगर देखा गया दोस्तों तो ये बातें सिर्फ यहीं तक सीमित यहाँ पे नहीं रह चुकी है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें राजीव चंद्रशेखर को तो आप यहाँ पे जानते ही होंगे, मिनिस्टर है, आप सभी लोगों को पता ही है। यस उन मतलब उनको भी रिक्वेस्ट किया गया एंड उन्होंने ये कहा है कि ठीक है हम लोग यहाँ पे देखते हैं, मेरे साइड से जितना हो सकता है मैं यहाँ पे जीएसटी काउंसिल को मेरे साइड से भी रिक्वेस्ट कर दूंगा कि आप एक बार ये 28% का जो जीएसटी आपने लगाया ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर, इसको एक बार वापस रिकंसिडर करे करके। क्योंकि अगर हम लोग सी ए आई टी की भी बात करें, उनकी अगर आप रिपोर्ट को डिटेल में पढ़ोगे तो ये भी बताया जा चुका है कि अगर ये चीज़ ऐसी ही रही तो बहुत सारे गेमिंग कंपनियां हम लोगों को शायद से शटडाउन भी होते हुए देखने को मिल सकती है, ठीक है। अभी होगी नहीं होगी वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा, बट येस एस्टिमेट्स बताए जा रहे हैं कि ऐसा हो सकता है करके। सो देखना पड़ेगा सरकार इससे रिलेटेड क्या फैसला लेता है करके। तो ये फिलहाल तो चीज़ें देखने को मिले। अगर सरकार ने अपना फैसला रिवर्स कर लिया तो जो स्टॉक्स गिरे, खास करके डेल्टा कॉर्प जैसी कंपनियाँ, ठीक है, इनके ऊपर हम लोग कह सकते हैं कि अच्छा खासा रिवर्सल देखने को यहाँ पे मिल सकता है। ये कोई मेरे साइड से रिकमेंडेशन है, मैं सिर्फ आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये भी इफ बट वाली बात है, सरकार करेगा नहीं करेगा वी डोंट नो, ठीक है। क्योंकि अगर हम लोग सरकार के जो सेक्रेटरी हम लोग को देखने को मिलते थे, ठीक है, रेवेन्यू की अगर हम बात करें तो उन्होंने तो कहा था कि ये जो गेमिंग जैसी चीज़ें होती है ये मतलब अर्ज जैसी चीज़ें, मतलब क्या इसकी लत लग जाती है, सो जिसको खेलना है वो खेलेगा ही। तो ये भी पॉइंट उन्होंने बोलकर ये बताने की कोशिश की कि शायद से वो अपने डिसीजन के ऊपर कायम रहेंगे करके। बट एनीवेज देख लेते हैं जो चीज़ें चल रही है। नज़ारा टेक की भी हालत इसी चीज़ के चलते हम लोग को खस्ती होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे यस इंडिया की अगर बात करें दोस्तों तो बहुत सारी चीज़ों के बारे में इंडिया विदेश में अच्छे तरीके से जाना जाता है। बट यस बीच में एक ऐसी चीज़ थी जिसके चलते मतलब बोलते हैं ना इंडिया की पॉपुलैरिटी कुछ ज़्यादा ही लेवल पे अच्छी खासी बढ़ती हुई देखने को मिले। मैं बिजनेस के हिसाब से बात कर रहा हूँ तो दोस्तों वो है यूपीआई। यस यूपीआई के चलते दोस्तों हम लोग कह सकते हैं कि ये जो पेमेंट मैकेनिज्म है, ठीक है, बहुत सारे कंट्री ने इसको कॉपी करने की भी कोशिश यहाँ पे की है, राइट। एंड इसके चलते हम कह सकते हैं कि ट्रांसपेरेंसी बहुत अच्छी तरीके से बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। पहले क्या हुआ करता था कि बहुत सारे लोग कमाते भी बहुत सारे थे, खास करके अगर हम लोग छोटे शॉपकीपर्स की बात करें तो उनकी भी कमाई आपको लगती होगी कि बहुत ही छोटी है करके, बट वो भी ज़बरदस्त कमाई यहाँ पे करते थे। एंड इसके चलते होता क्या था कि मैक्सिमम ट्रांजैक्शन कैश में हुआ करते थे, तो कैश में ट्रांजैक्शन यहाँ पे होते थे तो टैक्सेशन जो जितना टैक्सेशन उनके ऊपर आता था वो सरकार तक पहुँचता ही नहीं था। बट यूपीआई के चलते आपने देखा है लिटरली लोग एक रुपये का भी अगर कोई सामान खरीदते हैं, यस, उसके लिए भी यूपीआई इस्तेमाल यहाँ पे करते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसके चलते क्या होता है कि यस छोटे छोटे लेवल पे भी जो ट्रांजैक्शन हो रहे हैं वो भी सरकार के पास यहाँ पे पहुँच रहे हैं। एंड जिन जिन लोगों का अभी इनकम हम लोग को हायर लेवल पे जाते हुए देखने को मिल रहा है, यस, उनको भी आईटीआर फाइल यहाँ पे करना पड़ रहा है। इसीलिए तो आपने देखा होगा कि सरकार के पास जो डायरेक्ट टैक्सेशन का जो डेटा है वो लगातार बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इसी चीज़ को अगर हम लोग बात करें विदेश में भी अपनाने की कोशिश यहाँ पे हर कोई करने की कोशिश कर रहे हैं। ईसीबी की बात करें, यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने भी इस पॉइंट को यहाँ पे जस्ट अच्छी तरीके से यहाँ पे हाईलाइट किया है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो sheela foam आज के दिन ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली। ये तो नेट तेज़ी है, साढ़े पाँच परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी, वरना ये ग्यारह परसेंट से भी ज़्यादा ऊपर चला गया था। रीज़न बहुत ही सिंपल है दोस्तों, एक और कंपनी इन्होंने यहाँ पे खरीद ली है लगभग 2150 करोड़ के आसपास। हाल ही में इसके पहले भी उन्होंने एक और कंपनी यहाँ पे खरीदी थी। तो sheela foam भी एक बहुत ही डिसेंट कंपनी, अच्छी कंपनी। देखिए नीचे आ गया मतलब वो ख़राब नहीं हो गया। अगर आपके पास ये कंपनी मान लीजिए अगर किसी ने हायर लेवल पे भी खरीदा होगा तो मैं उनके जगह पे होता तो मैं तो इसको लॉस में नहीं निकलता। ये कंपनी बहुत इंटरेस्टिंग है, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर भी इसमें जंप कर बाइंग करके बैठे हुए हैं। देन बात करेंगे zee एंटरटेनमेंट, इसको तो हम लोग बिल्कुल ट्रैक नहीं करते, ठीक है, सात परसेंट भागे, सत्रह परसेंट भागे, हमें इससे कोई लेना देना नहीं, क्योंकि बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा गया तो ये कंपनी बहुत ही खराब परफॉर्मेंस देती है। आप देख सकते हो टॉप लेवल से 55% डाउन है। देखिए बीच बीच में तेज़ी आती रहेगी, इसमें रिटेल इन्वेस्टर ट्रैप होते रहेंगे। मैं ऑलरेडी आपको वार्न कर चुका हूँ कि संभाल करें ना इस कंपनी। एनीवेज तेज़ी क्यों है दोस्तों, क्योंकि zee ने अपॉइंट यहाँ पे कर दिया है इंटरिम कमेटी। किस चीज़ के लिए? बिजनेस को रन करने के लिए। आप सभी लोगों को पता ही है सेबी ने बैन किया था पुनीत गोयनका को, एंड ये भी बोला गया था कि पुनीत गोयनका कोई पूरी कंपनी नहीं है, ठीक है। तो ये जो कंपनी है zee एंटरटेनमेंट, ये हम लोग को वापस कंटिन्यू काम करते हुए देखने को मिलेगा। इसका अर्थ ये है दोस्तों इनडायरेक्टली कि सोनी के साथ इनका मर्जर हम लोग को आगे शायद से बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। हालांकि वो भी मैटर कोर्ट में ही चलते हुए देखने को मिल रहा है, बट ट्रेडर इसी चीज़ का फायदा उठाते हैं एंड trading करते हुए देखने को मिल जाते हैं, वही तो उनका काम है। बट एज अ इन्वेस्टर हम लोगों ने तो यहाँ से दूरी ही बना के रखनी चाहिए। जब तक सारे अनसर्टेनिटीज़ खत्म नहीं होते तब तक तो आप लोगों ने इसको मतलब कंसिडर भी नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये भी पॉइंट पता होना चाहिए। चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट इस पर।
तो फॉक्सकॉन फॉक्सकॉन के तो बहुत सारी खबरें उड़ती उड़ती आते हुए देखने को मिल जाती है। पहले तो वेदांता के साथ तो वो गए थे, वो एक उड़ती खबर नहीं थी, बट बाद में उन्होंने वो डील कैंसिल कर दी। देन एक और खबर आ गई कि टाटा ग्रुप के साथ वो यहाँ पे डील कर सकते करके, देन पता चला कि वो भी डील शायद से नहीं होगी, वो ताइवान एंड जापान कंपनी के साथ यहाँ पे बातचीत करें। देन अभी एक और खबर सामने आ रही कि फॉक्सकॉन के जो आर्म है, ठीक है, वो शायद से यहाँ पे हम लोगों को साढ़े आठ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करते हुए देखने को मिलने वाली। कौन से प्लेस में? तो ये वाला जो प्लेस आप लोगों के सामने देखने को मिल रहा है, ठीक है, तुमाकरू, आई होप मैंने सही प्रोनाउंस यहाँ पे किया, ये हम लोग को कर्नाटका में देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो इसी चीज़ से रिलेटेड बहुत सारे अलग अलग खबरें देखने को मिल जाती है फॉक्सकॉन से रिलेटेड, तो चाहो तो आप इसको भी फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। देन दोस्तों एक जो कंपनी है alia bhatt, तो आप सभी लोगों को पता ही होंगे, तो उनका जो एक ब्रांड हम लोग को देखने को मिलता था, ठीक है, चाइल्ड वेयर से रिलेटेड एक ब्रांड था, लगभग तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास इस ब्रांड, ब्रांड को खरीदने की बातचीत यहाँ पे चल रही है। कौन खरीद रहा है? reliance breand. अब ये reliance breand की कौन सी कंपनी है? ये reliance इंडस्ट्री की ही सब सब्सिडरी हम लोग को देखने को मिल जाती है, जो कि यहाँ पे चाइल्ड वेयर ब्रांड को यहाँ पे क्या कर सकते हैं, खरीद सकते हैं, जिसका नाम आप यहाँ पे देख सकते हो। ऑब्वियसली alia bhatt की कंपनी, बट रिपोर्ट के जरिए खबरें सामने आ रही है। तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ में ये डील यहाँ पे हो सकती है। सो इसके चलते आप चाहो तो reliance इंडस्ट्री की ओर फोकस रखते हो। reliance के नंबर भी हम लोग को इक्कीस जुलाई को देखने को मिलने वाले हैं। अगर वो नंबर भी अच्छे रहे, बाजार ने भी उसको अगर थम्सअप अगर दे दिया, तो जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया, ऑलरेडी दो इंजन बाजार को ऊपर लेके जा रहे हैं, एक है फाइनेंशियल सर्विसेज एंड दूसरा आईटी सेक्टर. एंड अगर reliance भी इसमें जुड़ गया तो और भी गजब की तेज़ी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो reliance के ऊपर भी आप लोगों का इसके चलते फोकस आप यहाँ पे रख सकते हो। देन अगर हम बात करेंगे हमारे एक पड़ोसी china, यस दोस्तों, china की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जीडीपी का डेटा सामने आ चुका है। उनके जो एस्टिमेट्स थे वो उन्होंने यहाँ पे मिस कर दिए। कितने के एस्टिमेट्स थे? समवेयर अराउंड 7.1%, एक्चुअल में कितना आ गया? 6.3%। सो इसी चीज़ के चलते हम कह सकते हैं 6.3 पे इतना ख़राब नहीं है, बट येस एस्टिमेट्स के हिसाब से हम कह सकते हैं बहुत ही ख़राब हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। प्लस अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़, तो दोस्तों टेस्ला, आप सभी लोगों को पता ही है इंडिया में टेस्ला आएगा, इसकी चर्चा चल रही है। एंड एक और बड़ा आईपीओ आने वाला है किसका? ola electric. यस दोस्तों, ola भी हम लोग को आईपीओ लेते हुए लाते हुए यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। तो उनको भी यही सवाल पूछा गया, वो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल में ही देखने को मिल जाते हैं। तो आप तो यहाँ पे बाजार में आ रहे हो, बट टेस्ला भी बाजार में आने वाली है। तो उन्होंने कहा कि इंडिया में टेस्ला इतना नहीं चलेगा, ये तो वेस्टर्न कंट्रीज़ के लिए ही यहाँ पे बना हुआ है। सो ये एक पॉइंट भी हम लोग को देखने को मिल रहा है। मतलब हर जो कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड काम करते हुए देखने को मिल जाता है, उनको टेस्ला इंडिया में जो आने वाला है, मतलब ये पॉसिबिलिटी वाली खबर है, इससे रिलेटेड ज़रूर सवाल यहाँ पे पूछा जाता ही है। देन हम बात करेंगे हम लोग हमारे एक और पड़ोसी के बारे में, जो कि है पाकिस्तान। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे की इन्फॉर्मेशन हम लोग को पता है यहाँ पे होनी चाहिए। तो इकोनॉमिक क्राइसिस तो वहाँ पे चल ही रहा है, ठीक है, फॉरेक्स रिजर्व से रिलेटेड इश्यूज चल ही रहे हैं। एंड इसी चीज़ के चलते अभी हालत इतनी ख़राब हो चुकी है कि उनका इस्लामाबाद का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है दोस्तों, वो just because of economic crisis, मतलब बहुत ही फाइनेंशियल स्टेबिलिटी वहाँ पे खराब देखने को मिल रही है, तो उसको भी वो क्या कर रहे हैं, आउटसोर्स करने जा रहे हैं। सो हालत इतनी ख़राब है दोस्तों, ऐसा लग रहा है कि पूरी कंट्री आउटसोर्स हो जाएगी एक टाइम तक। इस प्रकार की चीज़ें भी देखने को यहाँ पे मिल रही है। देन हम लोग बात करेंगे larsen and Toubro. L and T बहुत बड़ी कंपनी है, शानदार कंपनी है एंड हमेशा की तरह आपको पता ही कुछ ना कुछ ऑर्डर्स इनको मिलते रहते, गूगल करते रहोगे तो कल भी कुछ ना कुछ ऑर्डर इनको मिलेगा। आज के दिन ढाई हज़ार से पाँच हज़ार करोड़ के ऑर्डर्स इनको यहाँ पे मिल चुके हैं। l&T से रिलेटेड जैसे मैंने ये बात इसके पहले भी आप लोगों को बताई थी, तो एक बहुत ही दमदार शानदार कमेंट मेरे मतलब कमेंट बॉक्स में मैंने यहाँ पे पढ़ा कि सर l&T को डेली बेसिस के ऊपर कभी दो हज़ार करोड़, कभी हज़ार करोड़, कभी ढाई हज़ार करोड़, कभी पाँच हज़ार करोड़ इतने ऑर्डर मिलते हैं, तो ये स्टॉक इतना बड़ा मल्टी बैगर क्यों नहीं है? तो दोस्तों ये मल्टी बैगर नहीं है, ऐसा किसने बोला? ये बहुत बड़ा मल्टी बैगर है। मतलब अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे, ठीक है, तो ये लेफ्ट टू राइट आपको दिख रहा है, ऊपर यहाँ पे जा रहा है, ठीक है, ये तो एक पॉइंट यहाँ पे हो गया। देन हम लोग क्या देखते हैं, अरे तेरह हज़ार परसेंट के रिटर्न से, तो दोस्तों ऐसा नहीं है, इसमें कंपाउंडिंग का हिडन इंपैक्ट आप काउंट ही नहीं कर रहे हो। मतलब larsen and Toubro की भी बात करें दोस्तों, तो इसने भी अपने शेयर होल्डर को दस बार बोनस दिया है। एंड बोनस का फ़ायदा क्या होता है, ये सिर्फ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को यहाँ पे पता है कि किस प्रकार से हम लोगों को यहाँ पे वेल्थ क्रिएशन के लिए फ़ायदा होता है। इसलिए तो विप्रो की जो स्टोरी हम लोग देखते थे, विप्रो में भी देखेंगे तो आपको ओवरऑल रिटर्न्स कम ही देखने को मिलेंगे, फिर भी लोगों के कैसे दस हज़ार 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 करोड़ तक पहुँच गए। तो दोस्तों l&T भी अगर देखा गया तो ये भी बहुत बड़ा मल्टी बैगर है। बट जो बोलते हैं ना कि क्रिकेट की कहानी कैसी होती है कि नाइन्टीज़ के लोगों को यहाँ पे पता होगा कि सचिन तेंदुलकर के चलते यहाँ पे क्या होता था कि बाकी जो प्लेयर अच्छा खेलते थे, गांगुली की बात करें, द्रविड़ की बात करें, लक्ष्मण की बात करें, कुंबले की बात करें, तो उनकी चर्चा इतनी नहीं होती थी, तो सिर्फ सचिन तेंदुलकर की बातचीत होती थी, राइट। तो वैसे ही विप्रो से रिलेटेड चीज़ें देखने को मिल जाती है। विप्रो मतलब सचिन तेंदुलकर कि इसने इतना बोनस दिया है, इतने लोगों को करोड़पति बनाया। अरे विप्रो के अलावा भी larsen and Toubro ने भी कितने सारे लोगों को करोड़पति बनाया है, इतना पैसा छाप के दिया कि आप सोच नहीं सकते। मदरसन सुमी की अगर हम लोग बात करें, इन्फोसिस की बात करें, उन्होंने भी बहुत सारे लोगों को पैसा छाप कर यहाँ पे दिया हुआ है, जिन कंपनीज ने भी दस-दस बार यहाँ पे बोनस दिए हैं। बट विप्रो की एक ही स्टोरी हम लोग को पता है, इसके चलते इनकी स्टोरी यहाँ पे पीछे हट जाती है। ओवरऑल बोलने का मकसद क्या है दोस्तों कि l&T भी ज़बरदस्त मल्टी बैगर, मतलब मैं पुराने इसकी बात कर रहा हूँ, मैं भविष्य की बात यहाँ पे नहीं कर रहा। भविष्य के हिसाब से ये कंपनी एक एवरेज रिटर्न देती है, स्लो चलती है, पाँच साल में पैसा डबल करके यहाँ पे दे देगी। इस हिसाब से आप चाहो तो इसको कंसिडर यहाँ पे कर सकते हो। बट हिस्ट्री के हिसाब से बात करें तो यस, ये भी बहुत बड़ा मल्टी बैगर रह चुका है। आप थोड़ा सा इसके बारे में जानने की कोशिश कीजिए, आपको समझ में यहाँ पे आ जाएगा। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, अपडेट्स थे, आप लोगों को पता होने चाहिए, वो आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए। तो वीडियो अच्छा लगे तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। कल के दिन की अगर हम लोग बात करें तो दो कंपनी हमारे रडार के ऊपर रहेगी, कौन सी? L and T Infotech Mindtree and Tata Elxsi, क्योंकि इनके नंबर हम लोग को मार्केट क्लोज हो जाने के बाद देखने को मिले तो एक रिएक्शन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। एंड ओवरऑल बाजार भी पॉजिटिव रहेगा कि नहीं, ये तो अमेरिकन बाजार रात में कैसे बंद होता है उसके ऊपर निर्भर करता है। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अकाउंट अगर अभी तक ओपन नहीं किया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।